हेलो एवरीवन, आज है फोर्थ नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Vedanta के बारे में। देखिए, Vedanta के नंबर जस्ट अभी आए हैं और Vedanta ने पहली बार कह लो या फिर बड़े लंबे अरसे बाद कह लो कि नुकसान रिपोर्ट किया है, लॉस रिपोर्ट करा है। बातचीत करेंगे उसके बारे में, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, दो सौ बत्तीस रुपये का शेयर है Vedanta का और देखा जाए तो डेट के कंसर्न के चलते एक बहुत बड़ा फॉल हमने देखा। बाद में धीरे धीरे करके तेज़ी भी देखी। पिछले एक महीने का ग्राफ अगर हम देखें यहाँ पर तो ये गिर रहा था, दो सौ तीस से गिर कर ये दो सौ बारह पर आया था, लेकिन एक अच्छी रफ्तार दिखाई पिछले एक हफ्ते में, शानदार तेज़ी यहाँ पर हमें देखने को मिली। लेकिन अगर आप एक साल का ग्राफ देख लो तो चौबीस परसेंट का डिक्लाइन है, तीन सौ बत्तीस रुपये से गिरता गया ये। और देखो, इससे पहले भी दो सौ नौ रुपये पर जाने के बाद बड़ी तेज़ी दिखाई ये दो सौ तीस पे गया था, वापस गिर गया ये। अभी देखते हैं कि वापस ये दो सौ बत्तीस पे आया है तो तेज़ी दिखाएगा, लेकिन चांसेस कम है तेज़ी दिखाने के, शायद करेक्शन यहाँ पर देखने को मिले आपको मंडे को जब बाजार खुलेगा, क्योंकि जो नंबर्स आए हैं उसमें लॉस रिपोर्ट करा ज़रूर है, लेकिन कुछ पॉजिटिव चीज़ें भी है, बातचीत भी करेंगे उसके बारे में। तो यहाँ पर आप नंबर देखो तो सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी है वो ये है कि इनकी जो इनकम है वो बढ़ी है इस बार। 39,585 करोड़ की इनकम रही है, जो इससे पहले के क्वार्टर में 34,279 करोड़ की थी। मतलब कि एक बेहतरीन ग्रोथ है पिछले क्वार्टर के मुकाबले इनकी टोटल इनकम में। और पिछले साल भी 37,351 करोड़ का इनका प्रॉफिट था, तो जिसके मुकाबले भी एक अच्छा प्रॉफिट आप यहाँ पर कह सकते हो कि देखने को मिला ज़रूर है। अब खर्चे की बात करें तो इस बार का जो इनका खर्चा आया है वो तकरीबन तकरीबन आया है बत्तीस हज़ार छः सौ इकतीस करोड़ का, जो इससे पहले के क्वार्टर में इकतीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर करोड़ का, मतलब थोड़ा सा ही बढ़ा है। और पिछले साल के तैंतीस हज़ार दो सौ इक्कीस करोड़ के मुकाबले तो ये और कम है। मतलब देखा जाए तो खर्चे कम हुए हैं पिछले साल के मुकाबले, इवन पिछले क्वार्टर के मुकाबले थोड़े से खर्चे यहाँ पर ज़्यादा बढ़े ज़रूर है। लेकिन एक बहुत हैरानी वाली बात यहाँ पर जो देखने को मिल रही है, अगर आप प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखोगे, प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखोगे तो आठ हज़ार एक सौ सतहत्तर करोड़ का मुनाफा इन्होंने कमाया है प्रॉफिट बिफोर टैक्स, टैक्स लगने से पहले, जो इससे पहले के क्वार्टर में चार हज़ार पचासी करोड़ का था और पिछले साल के चार हज़ार तीन सौ पैंसठ करोड़ का था। तो देखा जाए तो ये नंबर आपको बहुत अच्छा लगेगा, प्रॉफिट बिफोर टैक्स का नंबर। लेकिन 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 यहाँ पर टैक्स एक्सपांशंस की बात करें, नेट करंट टैक्स एक्सपांस लगा दो हज़ार तीन सौ अट्ठाईस करोड़ का, जो इससे पहले के क्वार्टर में छः सौ अस्सी करोड़ का लगा था और पिछले साल तकरीबन दो हज़ार एक सौ पचानवे करोड़ का लगा था, तो ये यहाँ पर बढ़ गया।
लेकिन उससे ज़्यादा पहली बार ये लगा है इनके ऊपर टैक्स। जो नया टैक्स रेजीम है उसके, जो नया टैक्स रेट है उसके हिसाब से net tax expense on account of adoption of new tax rate, नए टैक्स रेट के मुकाबले और 6128 करोड़ का टैक्स लग गया इनके ऊपर, और जो इससे पहले नहीं था। तो यहाँ पर नेट टैक्स की अगर हम बात करने जाए तो नेट टैक्स इसका 9090 करोड़ का लग गया, जो इससे पहले के क्वार्टर में 780 करोड़ का था और पिछले साल इसी क्वार्टर में 1675 करोड़ का था। तो भाई साहब बहुत ज़्यादा लग गया ये, और यही वजह है कि 915 करोड़ का लॉस इसने कर दिया, जबकि इससे पहले के क्वार्टर में 3308 करोड़ का प्रॉफिट था और पिछले साल इसी क्वार्टर में 2690 करोड़ का प्रॉफिट था। तो ये लॉस इसने रिपोर्ट करा इसीलिए क्योंकि भैया टैक्स जो है वो 9000 करोड़ से भी ज़्यादा का रहा, और ये वाकई में बहुत बड़ा है, ये वाकई में बहुत बड़ा टैक्स है। अगर बात करें Vedanta को लेकर तो भैया Vedanta का जो मार्केट कैप है वो 85,000 करोड़ से भी ज़्यादा का है। अच्छी बात है कि कंपनी का जो पी है वो 9.84 का है, जो कि एवरेज इंडस्ट्री का से काफ़ी कम है। लेकिन नेगेटिव चीज़ें बहुत ज़्यादा है यहाँ पर कि करंट असेट्स इनकी करंट लाइबिलिटी से भी कम है, डेट बहुत ज़्यादा है कंपनी के ऊपर, और उसी को चुकाने के लिए कंपनी लगातार कोशिश भी कर रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने डेट को चुकाया जाए, और कई सारे डेट की रीपेमेंट्स भी बहुत जल्दी आनी है, और इसके लिए इनको भर भर के पैसा भी चाहिए। और यही वजह है कि Vedanta ने अपने शेयर्स बेचे भी हैं और गिरवी भी रखे हैं, और हिंदुस्तान जिंक से भारी भरकम डिविडेंड भी निकाला है। और जहाँ तक बात करें डिविडेंड की तो चलो अच्छा है भैया कि इस बार डिविडेंड अनाउंस नहीं करा है, वरना अगर आप देखो दो, 2023 में तो बारह रुपये पचास पैसे का डिविडेंड, फिर बीस रुपये पचास पैसे का डिविडेंड, फिर अट्ठारह रुपये पचास पैसे का डिविडेंड, और पिछले साल तो हद ही कर दी थी इन्होंने, बहुत ज़्यादा पैसा डिविडेंड के फॉर्म में निकाला गया। और उसका सबसे बड़ा जो रीज़न था डिविडेंड के फॉर्म में इतने सारे पैसे निकालने का, वो यही था कि डेट इनके ऊपर ज़्यादा था Vedanta के पास, तो वो सीधे सीधे तौर पे नहीं निकाल सकते। जो डेट था वो Vedanta रिसोर्सेज के ऊपर था, प्रमोटर के ऊपर था Vedanta रिसोर्सेज। तो जाहिर सी बात है प्रमोटर कंपनी ऐसे ही पैसा नहीं निकाल सकती अपनी सब अपनी ऐसी कंपनी से, और यही वजह है कि उनको भैया डेट के थ्रू पैसा, मतलब डिविडेंड के थ्रू पैसा निकालना पड़ा, और दिक्कत हो गई नहीं यहाँ पर। और अगर आप यहाँ पर देखोगे नंबर्स वाइज तो भैया एटलीस्ट इस बार के जो इनके रेवेन्यू बहुत अच्छे लगे, लेकिन टैक्स ने हालत ख़राब कर दी। जो टैक्स अब तक 1600 करोड़, 1600 करोड़, 1300 करोड़, 1125 करोड़, 780 करोड़ लग रहे थे, वो सीधे 9000 करोड़ आ गए यहाँ पर। और यही वजह है कि रेवेन्यू ज़्यादा होने के बावजूद भी कंपनी ने इस बार लॉस रिपोर्ट करा है।
अगर हम बात करने जाए शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो प्रमोटर के पास 63.71% की होल्डिंग है, जो पहले 68.11% की थी। मतलब प्रमोटर ने अपने शेयर्स बेचे हैं, पैसा उसके ज़रिए जुटाया है, जिसका इस्तेमाल अपने डेट को कम करने में कर सकते हैं ये। और जहाँ तक गिरवी की बात करें, पहले भी सब कुछ गिरवी था, अब भी सब कुछ गिरवी है। पब्लिक के पास होल्डिंग बहुत ज़्यादा बढ़ गई, 14.36 से बढ़कर 17.81 पर आ गए पब्लिक होल्डिंग। एफ आई की 7.48% की होल्डिंग 7.82 पर आ गई। डी एल्स के 10.05% की होल्डिंग 10.66 पर आ गई यहाँ पर। तो ज़्यादातर क्वांटिटी जो प्रमोटर ने बेची वो पब्लिक ने खरीदी है। एफ आई और डी एल्स की तरफ से माइनर बाइंग यहाँ पर देखने को मिली है। देखिए ओवरऑल Vedanta को लेकर मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि मैंने पहले भी कहा है इस, इस कंपनी को लेकर कि देखो मैं इंतज़ार कर रहा हूँ यहाँ पर दो सौ रुपये के नीचे जाने वाले लेवल का। अगर वो आ जाता है तो शायद यहाँ पर मौके बनेंगे। इवन 170 180 तक के भी लेवल हो यहाँ पर आपको फ्यूचर में देखने को मिल सकते हैं, अगर जिस तरीके से डेट को लेकर कंसर्न्स यहाँ पर रेज हो रहे हैं, अगर वो सच में ऐसा हुआ तो। और अगर वो लेवल आते हैं तब जाके यहाँ पर मौके बनेंगे। और अभी के लिए मैं इतना ही कहूँगा, वेट एंड वॉच, जल्दबाजी मत करिए। नंबर्स डेफिनेटली आप, मैं एवरेज कहूँगा इसको, लेकिन डेफिनेटली ये नंबर जो ऐसे नहीं है जो शेयर में तेज़ी लाने का काम करे, ये वो नंबर है जो शेयर्स को ऊपर नहीं उठने देंगे। और मुझे लगता है कि अभी के लिए मैं इसको अवॉइड करना ज़्यादा पसंद करूँगा, क्योंकि रिस्क बहुत ज़्यादा यहाँ पर इन्वॉल्व हो जाता है। जब तक डेट को लेकर कोई क्लियरिटी नहीं मिल जाती है कि डेट चुकाने में सक्षम है कि नहीं, तब तक मैं इतना ही कहूँगा वेट एंड वॉच, जल्दबाजी मत करिएगा। और एनालिसिस के लिए मैं जिस पोर्टल का इस्तेमाल कर रहा हूँ Trade Brains, अगर आप भी इसको यूज़ करना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और अगर आप मेरा Coupon Code HSA20 का इस्तेमाल करोगे तो आपको 20% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कई सारे बेहतरीन फीचर्स हैं यहाँ पर, जिनमें से एक है स्टॉक रिसर्च रिपोर्ट। देखिए कि कई सारे ब्रोकरेज हाउस अपनी रिपोर्ट निकालते हैं कि कौन सा शेयर्स खरीदारी के लिए अच्छा है, कौन सा शेयर बिकवाली के लिए अच्छा है। जैसे कि HDFC सिक्योरिटीज़ ने अंबुजा में बाई कॉल दिया है, 480 का टारगेट है। अब क्यों दिया है उसकी भी आपको रिपोर्ट यहाँ पर मिल जाएगी, और भी कई सारी यहाँ पर रिकमेंडेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी। तो देर किस बात की है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, Coupon Code का फायदा उठाना भूलिएगा नहीं। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Vedanta के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। इसके अलावा जो नंबर्स आए हैं, जो टैक्स लगा है 9000 करोड़ का, उसके बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी मुझे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। Thank you.